फ्रेंड्स, मैं पंकज गोस्वामी, आज हम लोग स्टार्ट करेंगे टेन पंद्रह डिग्री। टेन पंद्रह डिग्री। पंद्रह डिग्री को निकालने के लिए हम लोग पंद्रह डिग्री को लिख सकते हैं sixty degree minus forty five degree. Tan sixty minus forty five इसको सॉल्व करने के लिए हमको टेन ए माइनस बी का फॉर्मूला याद होना चाहिए। टेन ए माइनस बी का फॉर्मूला क्या होता है दोस्तों? Tan A minus B equal to tan A minus tan B upon one plus tan A into tan B. यहाँ पे 60 डिग्री हमारे लिए ए हो जाएगा, 45 डिग्री हमारे लिए बी हो जाएगा। तो यहाँ पे हम लोग वैल्यूज पुट करेंगे, क्या आएंगी values? Tan 60 degree minus tan 45 degree upon one plus tan 60 degree into tan 45 degree. Tan 60 degree की वैल्यू क्या होती है? Root three. Tan forty five is equal to one, one plus tan sixty degree root three into one. इसको फर्दर सॉल्व करने पर यह आ जाएगा root three minus one upon root three plus one. ये वैल्यू अभी भी कंप्लीट सॉल्व नहीं है। इसको सॉल्व करने के लिए हम क्या करेंगे, रेशनलाइजर, रेशनलाइजेशन का प्रोसेस स्टार्ट करेंगे। इसको, इसके डिनोमिनेटर को रेशनलाइज करेंगे। वो कैसे करेंगे हम लोग? Root three minus one upon root three plus one into denominator में रूट थ्री प्लस वन का कॉन्जुगेट क्या होगा? Root three minus one, root three minus one. यहाँ पे डिनोमिनेटर में ए प्लस बी, न्यूमरेटर में यहाँ पे क्या आया है? रूट थ्री माइनस वन का स्क्वायर। तो यहाँ पे क्या लगाएंगे हम लोग? ए माइनस बी का स्क्वायर का फॉर्मूला लगा देंगे। ए माइनस बी का स्क्वायर का फॉर्मूला क्या होता है? A square plus B square minus two A B. तो ये बेटा आ जाएगा A square plus b square minus two a b, two into root three into one, upon में क्या आ जाएगा आपका रूट थ्री का स्क्वायर थ्री, वन का square one, which is further equal to root three का स्क्वायर तीन प्लस एक minus two root three upon two. ये फर्दर सॉल्व करने पे क्या आ जाएगा आपका four minus two root three upon two. आगे सॉल्व करने पर four upon two minus two root three upon two, which is further equal to two minus, ये टू टू कैंसिल हो जाएगा आपका, ये क्या आएगा आपका टू माइनस रूट थ्री। तो टेन 15 डिग्री की वैल्यू क्या आई, टू माइनस रूट थ्री। इसी तरीके से अगर हम लोग कॉट 15 डिग्री को निकालना चाहें तो हम लोग निकाल सकते हैं और इसकी वैल्यू आएगी two plus root three. Cot 15 degree की वैल्यू को निकालने के लिए आपको कॉट ए माइनस बी का फॉर्मूला याद होना चाहिए, कॉट ए माइनस बी।